हाय एवरीवन, फिर से एक न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो में आप सबका स्वागत है। सो दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से आज मैं आपको बताने वाला हूं, दोस्तों अगर आप एक pf मेंबर हैं तो दोस्तों वीडियो आपके लिए काफी हेल्पफुल, काफी नॉलेजेबल होगा, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आज मैं आपको EPFO की तरफ से एक नया अपडेट निकल कर आ रहा है जो दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। जैसे दोस्तों जो pf का पासबुक था उसमें सो EPFO की तरफ से काफी सारा बदलाव, काफी सारा चेंजमेंट किया गया है, जिसकी वजह से जितने भी pf मेंबर हैं उनको दोस्तों pf का पैसा या तो फिर पेंशन का पैसा या तो फिर टोटल बैलेंस चेकआउट करने में काफी सारा दिक्कत, काफी सारा परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। लेकिन दोस्तों इस वीडियो में आपको सबसे आसान और सबसे सटीक तरीका और सबसे ईजी तरीका से मैं आपको बताऊंगा किस प्रकार से आप अपना pf का पैसा या तो फिर पेंशन का पैसा या तो फिर टोटल बैलेंस किस प्रकार से चेकआउट करेंगे, वो जानकारी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, फटाफट जान लेते हैं और सीख लेते हैं। तो सबसे पहले तो आप अपने फोन, लैपटॉप, कंप्यूटर में कोई भी ब्राउजर का ब्राउजर आपको ओपन कर लेना है। ब्राउजर ओपन करने के बाद सर्च बार में आपको टाइप करना है EPFO, उसके बाद आपको सर्च कर देना है। सर्च कर देने के बाद नीचे यहाँ पे पहला ही वेबसाइट आपके पास नजर आता होगा W W dot E P F India dot G O V dot in. तो दोस्तों आपको पहला ही वेबसाइट पर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों पहला वेबसाइट पर क्लिक करते हैं तो दोस्तों आपके पास इस प्रकार से इंटरफेस खुलकर आ जाता है। अब दोस्तों यहाँ पे राइट साइड में देख सकते हैं काफी सारा सेक्शन बना हुआ नजर आता होगा, लेकिन दोस्तों इसी सेक्शन में से आपके पास एक सेक्शन नजर आता होगा, जैसे कि यहाँ पे हाईलाइट कर रहा है और यहाँ पे देख सकते हैं लिखा नजर आता होगा ई पासबुक। तो दोस्तों आपको ई पासबुक पर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों ई पासबुक पर क्लिक करते हैं उसके बाद यहाँ पे पासबुक ओपन करने वाला सेक्शन खुलकर आ जाता है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं एक नया इंटरफेस यहाँ पे आ चुका है। ठीक है, ये इंटरफेस दोस्तों कुछ दिन पहले भी यहाँ पे एक मंथ दो मंथ पहले भी दोस्तों EPFO की तरफ से जारी किया गया था, लेकिन दोस्तों कुछ दिन बाद उसे भी तुरंत ही बंद कर दिया गया था और जो ओल्ड वर्जन था पासबुक का उसे ही दोस्तों यहाँ पे चालू कर दिया गया था। ठीक है, लेकिन दोस्तों फिर से यहाँ पे EPFO की तरफ से न्यू पासबुक यहाँ पे लॉन्च कर दिया गया है, जिसमें दोस्तों काफी सारा चेंजमेंट आपको देखने को मिलेगा। तो चलिए किस प्रकार से आपको pf का पैसा या तो फिर पेंशन का पैसा चेक करना है या तो फिर क्या क्या चेंजमेंट हुआ वो सब कुछ मैं आपको बताने वाला हूँ। तो उससे पहले दोस्तों सबसे पहले आपको अपने pf का पासबुक में लॉगिन होना होगा। उसके लिए दोस्तों यहाँ पे आपको कुछ डिटेल फिलअप करना होता है, जैसे कि सबसे पहले जो भी आपके पास ट्वेल्व डिजिट का यूएन नंबर है यहाँ पर आपको फिलअप कर देना है। उसके बाद जो भी आपका पासवर्ड होगा यहाँ पर फिलअप कर देना है। उसके बाद स्क्रीन पर जो भी कैप्चा कोड नजर आता होगा सेम कैप्चा कोड यहाँ पर फिलअप कर देना है। उसके बाद नीचे देख सकते हैं यहाँ पर नजर आता होगा साइन इन, तो दोस्तों आपको साइन पे क्लिक कर देना है। साइन पे क्लिक कर देने के बाद फाइनली आप अपना pf के पासबुक लॉगिन हो जाते हैं। लॉगिन हो जाने के बाद सबसे पहले आपके पास इस प्रकार से इंटरफेस आ जाता है, जैसे कि स्क्रीन पर देख सकते हैं। ठीक है, चलिए सो यहाँ पे जो भी मेन पार्ट है उसे मैं आपको समझा देता हूँ ताकि सो आपको सब कुछ समझ आ सके। ठीक है, सबसे पहला पार्ट आता है, यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे मैं हाईलाइट कर रहा हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं लिखा नजर आता होगा your pending request. ठीक है, तो इस पार्ट में सो वही रिक्वेस्ट हो जाता है, जैसे कि अगर आप अपना pf का एडवांस के तौर पे क्लाइम फॉर्म भरते हैं या तो फिर पेंशन का फुल एंड फाइनल सेटलमेंट के लिए फॉर्म टेन से अप्लाई करते हैं या तो फिर सो pf का फुल एंड फाइनल सेटलमेंट के लिए फॉर्म नाइनटीन अप्लाई करते हैं और आपका जो रिक्वेस्ट होता है वो पेंडिंग में होता है, तो दोस्तों वो यहाँ पर स्टेटस हो जाता है। जैसे कि मेरे केस में देख सकते हैं यहाँ पर नो रिक्वेस्ट पेंडिंग यहाँ पर नजर आ रहा है, इसका मतलब सो मैं यहाँ पे किसी भी प्रकार से क्लाइम फॉर्म यहाँ पे नहीं भरा हूँ। ठीक है, अगर आप pf ट्रांसफर करने का भी रिक्वेस्ट डालते हैं तो उसका भी दोस्तों यहाँ पे स्टेटस हो जाता है। ठीक है, पहला पार्ट आपको समझ आ गया होगा।
दूसरा पार्ट की मैं यहाँ पे बात करता हूँ तो यहाँ पे देखिए नजर आता होगा E P F contribution summary, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों जो भी आपका pf का टोटल पैसा होता है, टोटल बैलेंस होता है, वो यहाँ पे इस कॉलम में नजर आ जाता है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे नीचे देख सकते हैं नजर आता होगा टोटल अवेलेबल बैलेंस, ठीक है, यहाँ पर नजर आ रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं मेरे केस में यहाँ पर नजर आ रहा है पंद्रह हजार चार सौ बहत्तर रुपया। जो दोस्तों यहाँ पे पंद्रह हजार चार सौ बहत्तर रुपया वो दोस्तों मेरा pf अकाउंट में टोटल pf का बैलेंस यहाँ पर नजर आता है, ठीक है। चाहे आपने दो कंपनी में काम किया हो, या तो फिर तीन कंपनी में काम किया हो, या तो फिर एक कंपनी में काम किया हो, या तो फिर चार कंपनी में काम किया हो, तो चारों कंपनी में जितना भी pf का पैसा होगा ओवरऑल वो यहाँ पे शो हो जाता है, ठीक है। और साथ ही साथ आपका एम्प्लॉय शेयर और एम्प्लॉयर शेयर कितना है वो भी यहाँ पर नजर आ जाता है। जैसे सो यहाँ पे देख सकते हैं जो मेरा एम्प्लॉय शेयर, एम्प्लॉय शेयर करने का मतलब होता है आपका सैलरी से जो बारह परसेंट में pf में कंट्रीब्यूशन होता है वो यहाँ पे अमाउंट देख सकते हैं। मेरे केस में यहाँ पे देख सकते हैं सोलह सौ पच्चीस रुपया नजर आता होगा, ठीक है। साथ ही साथ जो कंपनी यहाँ पे जमा करता है आपका pf में वो देख सकते हैं यहाँ पे एम्प्लॉय शेयर नजर आता होगा। और यहाँ पे देख सकते हैं एम्प्लॉयर शेयर में यहाँ पे नजर आता होगा तेरह हजार आठ सौ सैंतालीस रुपए, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे दोनों अमाउंट को जब जोड़ देते हैं, जैसे कि यहाँ पे सोलह सौ पच्चीस प्लस तेरह हजार आठ सौ सैंतालीस रुपया, तो दोस्तों ये बन जाता है पंद्रह हजार चार सौ बहत्तर रुपया। जो पंद्रह हजार चार सौ बहत्तर रुपया होता है वो दोस्तों मेरा टोटल pf का बैलेंस है, ठीक है। समझ गए होंगे दूसरा पार्ट भी। अब दोस्तों यहाँ पे नीचे एक ग्राफ बना हुआ है, ग्राफ को भी आपको समझना होगा। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं एम्प्लॉयर शेयर का कलर देख सकते हैं, वही कलर में दोस्तों यहाँ पे आपका जब इस ग्राफ पर आप क्लिक करते हैं सेम कलर पे, तो दोस्तों यहाँ पे एम्प्लॉयर शेयर के नीचे देख सकते हैं यहाँ पे अमाउंट भी नजर आ जाता है, जैसे तेरह हजार आठ सौ सत्ताईस रुपया, और यहाँ पे एम्प्लॉयर शेयर नजर आता होगा, ठीक है। सेम ऐसे ऊपर जो भी यहाँ पे एम्प्लॉयर शेयर का जो कलर है उस कलर पर अगर आप क्लिक करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे ऊपर में देख सकते हैं एम्प्लॉयर शेयर नजर आता होगा और यहाँ पे आपके पास सोलह सौ पच्चीस रुपया नजर आता होगा, ठीक है। तो यहाँ से भी पता कर सकते हैं, ठीक है। दो पार्ट आपको समझ आ गया होगा। तीसरा पार्ट दोस्तों अगर आपने किसी कंपनी में काम किया है वहां पे आपका एक मेंबर आईडी क्रिएट हुआ है, साथ ही साथ अगर आप दूसरा कंपनी में जाकर के ज्वाइन होते हैं तो वहां पे आपका मेंबर आईडी क्रिएट हो जाता है। इस प्रकार से अगर आपके पास मल्टीपल मेंबर आईडी जैसे दो तीन चार मेंबर आईडी है, अगर मेंबर आईडी वाइज अगर आप बैलेंस चेकआउट करना चाहते हैं उसके लिए यहाँ पे तीसरा पार्ट में देखिए लिखा नजर आता होगा मेंबर वाइज बैलेंस, ठीक है। तो सिंपल सो आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे सो इस पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे देखिए मेंबर आईडी यहाँ पे शो हो जाता है। जैसे कि यहाँ पे मैं दो कंपनी में काम किया हूँ तो दोनों का मेंबर आईडी यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे अवेलेबल बैलेंस देख सकते हैं, यहाँ पे बैलेंस नजर आता होगा। पहला मेंबर आईडी में यहाँ पे देख सकते हैं पंद्रह हजार चार सौ बहत्तर रुपया नजर आता होगा, जबकि दोस्तों दूसरा मेंबर आईडी से यहाँ पे मैंने फुल एंड फाइनल सेटलमेंट कर लिया था, जिसकी वजह से यहाँ पे जीरो नजर आ रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना है, जैसे कि यहाँ पे मेरे केस में यहाँ पे पंद्रह हजार चार सौ बहत्तर रुपया नजर आ रहा है और यहाँ भी पंद्रह हजार चार सौ बहत्तर रुपया नजर आ रहा है, ठीक है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे जो नजर आ रहा है ऑल ओवर का नजर आता है, जैसे कि यहाँ पे जीरो है जिसकी वजह से यहाँ पे पंद्रह हजार चार सौ बहत्तर ही रुपया पहला ही कंपनी का नजर आ रहा है, ठीक है। लेकिन अगर दूसरा कंपनी में अगर आपके पास जीरो नहीं होगा तो दोनों का जोड़कर यहाँ पे शो होता है, ओवर ऑल यहाँ पे शो होता है, ठीक है। कंफ्यूज नहीं होइएगा, ठीक है। यहाँ से भी दोस्तों मेंबर आईडी वाइज आप अपना pf का पैसा देख सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे जो शो हो रहा है वो केवल दोस्तों यहाँ पे pf का ही पैसा शो होगा। पेंशन का पैसा चेक करने के लिए आपको पासबुक में देखना होगा, मैं आपको वो भी जानकारी दूंगा, ठीक है। तीसरा पार्ट आपको समझ आ गया होगा। चलिए सो एक पार्ट और यहाँ पे बचता नीचे देख सकते हैं, यहाँ पर नजर आता होगा, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं करंट एस्टेब्लिश डिटेल नजर आता होगा, जिसमें से आपका जो भी आपका प्रेजेंट कंपनी होगा उसका कंप्लीट इंफॉर्मेशन नजर आ जाता है। जैसे कंपनी का नाम हो गया, मेंबर आईडी वगैरह यहाँ पे देख सकते नजर आता होगा, डेट ऑफ ज्वाइनिंग, एक्सपीरियंस कितना, वो सब कुछ यहाँ पर नजर आ जाता है, ठीक है। तो जो भी यहाँ पे पहला पेज होगा वो आपको दोस्तों यहाँ पे कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मैंने आपको दे दिया, वहां से सब कुछ समझ आ गया होगा, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे पेंशन का पैसा चेकआउट करने के लिए दोस्तों आपको पासबुक में जाना होगा, या तो फिर मेंबर आईडी वाइज भी अगर आप अपना पेंशन का पैसा चेकआउट करना चाहते हैं या तो फिर पिछला साल का पैसा चेकआउट करना चाहते हैं तो उसके लिए दोस्तों पासबुक में जाना होगा। इसके लिए दोस्तों यहाँ पे देखिए पासबुक का एक सेक्शन बना होगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे दोस्तों इस पर क्लिक करते हैं तो दोस्तों आपके पास एक नया इंटरफेस यहाँ पे खुलकर आ जाता है, जैसे कि स्क्रीन पर देख सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ भी काफी सारा पार्ट में बांटा गया है, लेकिन दोस्तों मैं आपको हर पार्ट को आपको बारीकी से बताने वाला हूँ ताकि दोस्तों सब कुछ आपको समझ आ सके, ठीक है। इसलिए दोस्तों थोड़ा सा वीडियो लंबा हो सकता है, लेकिन मैं आपको कंप्लीट जानकारी देने की कोशिश कर रहा हूँ, तो वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिएगा, ठीक है। तो चलिए मैं आपको हर पार्ट को आपको बारीकी से बता देता हूँ। सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट और सबसे मेन पार्ट आता है यहाँ पे नजर आता होगा सिलेक्ट मेंबर आईडी, ठीक है। तो सिंपल से यहाँ पे सिलेक्ट मेंबर आईडी पर आपको क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे मेंबर आईडी शो हो जाता है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे मेंबर आईडी आपको जनरली सेलेक्ट करना होगा। तो दोस्तों यहाँ पे वही मेंबर आईडी आप सेलेक्ट कीजिएगा जिस मेंबर आईडी में आप अपना pf का पैसा या तो फिर पेंशन का पैसा या तो फिर टोटल बैलेंस चेकआउट करना चाहते हैं, ठीक है। जो दोस्तों मैंने आपको फर्स्ट पेज पर दिखाया था वो दोस्तों सभी कंपनी का वहां पे pf का पैसा था, मतलब ओवरऑल वहां पे pf का पैसा था, ठीक है। लेकिन अगर आप पार्टिकुलर कंपनी का pf का पैसा या तो फिर पेंशन का पैसा चेकआउट करना चाहते हैं उसके लिए आपको पार्टिकुलर मेंबर आईडी आपको सेलेक्ट करना होगा, ठीक है। समझ गए होंगे। तो चलिए यहाँ पे मैं एक मेंबर आईडी में सेलेक्ट कर लेता हूँ। मेंबर आईडी सेलेक्ट करने के बाद तो आपका यहाँ पे पासबुक यहाँ पे ओपन हो जाता है। यहाँ भी दोस्तों काफी सारा पार्ट में बांटा गया है, ठीक है। चलिए मैं आपको यहाँ पे सबसे पहला पार्ट आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले तो यहाँ पे पासबुक का ओवरव्यू यहाँ पे नजर आ जाता है। सबसे पहले आपका मेंबर आईडी यहाँ पे शो हो जाता है। उसके बाद जो भी आपका पासबुक है उसका ओवरव्यू यहाँ पे दिया जाता है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं टोटल बैलेंस अभी कितना है, जैसे कि मैंने आपको दिखाया था वहां पे था पंद्रह हजार चार सौ बहत्तर था pf का पैसा था, वो भी यहाँ पे देख सकते हैं। मेरा टोटल pf का पैसा यहाँ भी नजर आ जाता है पंद्रह हजार चार सौ बहत्तर रुपए जो अभी है, ठीक है। उसके बाद एडजस्टमेंट बैलेंस में देख सकते हैं यहाँ पे जीरो नजर आता होगा। उसमें से यहाँ पे अभी तक देख सकते हैं एम्प्लॉइज कंट्रीब्यूशन, मतलब मेरा सैलरी से अभी तक कितना पैसा कटा हुआ है, कितना जमा हुआ है, वो देख सकते हैं यहाँ पर नजर आता होगा सैंतालीस हजार पचास रुपए। ये अभी तक का है, टोटल मैं बात कर रहा हूँ, अभी तक मेरे शरीर से कितना पैसा जाकर के जमा हुआ है वो यहाँ पर नजर आता होगा, ठीक है। उसके बाद अभी तक कंपनी कितना जमा किया है देख सकते हैं यहाँ पर नजर आता है एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन, वो देख सकते हैं पंद्रह हजार दो सौ छिहत्तर रुपए यहाँ पर नजर आता होगा, ठीक है। समझ गए होंगे, ये टोटल है अभी तक, जब तक से आप काम कर रहे हैं उस समय से लेकर के अभी तक का बात हो रहा है यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद अभी तक आपका pf का जो अमाउंट होता है, ये आपका pf का अमाउंट है, इस पर अभी तक कितना इंटरेस्ट मिला है वो देख सकते हैं यहाँ पर नजर आता होगा इकतीस सौ छब्बीस रुपए, ठीक है। मतलब सैंतालीस हजार पचास प्लस पंद्रह हजार दो सौ छिहत्तर रुपया पे जो इंटरेस्ट अभी तक मिला है वो देख सकते हैं इकतीस सौ छब्बीस रुपए यहाँ पे अभी तक इंटरेस्ट मिला है, ठीक है, समझ गए होंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे ट्रांजेक्शन देख सकते हैं जीरो नजर आता होगा वी डी आर। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे टोटल pf विड्रॉल, अभी तक मैंने इस मेंबर आईडी से कितना pf अमाउंट निकाला है वो देख सकते हैं यहाँ पे नजर आता होगा उनचास हजार नौ सौ अस्सी रुपये, ठीक है। इतना अमाउंट मैं लगभग पचास हजार तक यहाँ पे विड्रॉ मैंने कर लिया, ठीक है, समझ गए होंगे। तो यहाँ पे आपका ओवरव्यू दिख जाता है। सेम ऐसे जो यहाँ पे ओवरव्यू दिखता है उसका सो नीचे ग्राफ यहाँ पे बना होता है, जैसे कि ये देख सकते हैं ग्राफ आपके पास नजर आता होगा, ठीक है। सेम ग्राफ है, यहाँ से आप देख लीजिएगा, सेम ग्राफ है। दो हजार इक्कीस में कितना था, दो हज़ार बीस में कितना था, यहाँ पे दो हज़ार बाईस तेईस में कितना, वो सब कुछ यहाँ पर नजर आता है। Contribution summary in last twelve year, यहाँ पे बारह ईयर का कंट्रीब्यूशन यहाँ पर नजर आएगा, ठीक है। अगर आपने किसी कंपनी में बारह साल तक काम किया तो यहाँ पे बारह साल का यहाँ पे ग्राफ शो हो जाता है, ठीक है। और यहाँ पे कौन सा ग्राफ का कलर क्या होगा वो देख लीजिए, एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन का देख सकते हैं इस कलर में आपके पास होगा, ठीक है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं कलर यहाँ पे हाईलाइट हो जाता है, ठीक है। उसके बाद इंटरेस्ट पर जैसे आप क्लिक करेंगे देख सकते हैं यहाँ पे इंटरेस्ट वाला यहाँ पे कलर आ जाता है, हाइड भी कर सकते हैं यहाँ से, ठीक है। उसके बाद नीचे आ जाइए, सबसे मेन पार्ट यहाँ पे नीचे में ही आपको समझना होता है, तो चलिए यहाँ भी मैं आपको बारीकी से बता देता हूँ। सबसे पहले यहाँ पे ईयर्स हो जाता है, जैसे यहाँ पे देख सकते हैं दो हज़ार तेईस, दो हज़ार बाईस, दो हज़ार इक्कीस, दो हज़ार बीस, दो हज़ार उन्नीस। आप कौन सा ईयर का पासबुक देखना चाहते हैं, सिंपल से आपको उसी ईयर पर क्लिक करना होगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे दो हज़ार तेईस में सेलेक्ट कर लेता हूँ लेटेस्ट। उसके बाद यहाँ पे आपका जो भी मेंबर आईडी होता है वो यहाँ पे शो हो जाता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे अगर व्यू टैक्सेबल डाटा देखना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करके देख सकते हैं, या तो फिर अगर अपना पासबुक को डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पे डाउनलोड एच पीडीएफ पर क्लिक करके फाइनली आप डाउनलोड भी कर सकते हैं, ठीक है, समझ गए होंगे। चलिए तो उसके बाद जो भी मेन पार्ट है वो सबसे पहले मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले आपका वेजेस मंथली यहाँ पे आपके पास हो जाता है, कौन सा मंथ में कितना वेजेस है, कब यहाँ पे पैसा आपका जमा हुआ, कंपनी द्वारा जमा किया गया वो देख सकते हैं, यहाँ पे डेट और यहाँ पर नजर आता हुआ, कौन सा मंथ का यहाँ पे जमा हुआ वो यहाँ पर नजर आता हुआ, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों आपके पास ईपीएफ वेजेस और यहाँ पे ईपीएस वेजेस, ठीक है। अब ईपीएफ वेजेस और ईपीएस वेजेस क्या होता है वो मैं शॉर्ट में आपको समझा देता हूँ। ईपीएफ वेजेस के अनुसार ही दोस्तों जो भी आपका वेजेस होता है उसी के अनुसार ही दोस्तों यहाँ पे आपका पीएफ का पैसा जमा होता है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं आपका पीएफ वेजेस अगर आपका चौदह हजार छब्बीस होता है तो दोस्तों आपका चौदह हजार छब्बीस के अनुसार ही दोस्तों यहाँ पे जो अमाउंट होता है वो सोलह सौ तिरासी रुपया आता है। जैसे कि चौदह हजार छब्बीस गुना बारह अगर हम करते हैं, डिवाइड कर देते हैं हंड्रेड से, तो दोस्तों यहाँ पे बन जाता है सोलह सौ तिरासी रुपया, ठीक है। समझ गए किस प्रकार से निकालना है। सेम है दोस्तों अगर आप कंपनी कितना जमा किया वो निकालना चाहते हैं तो इसके लिए सेम कैलकुलेशन है, यहाँ पर आपको मल्टीपल करना होगा चौदह हजार छब्बीस गुना थ्री पॉइंट सिक्स सेवन, इतना गुना कीजिए। उसके बाद आपको हंड्रेड से भागा दे देना है। हंड्रेड से भागा दे देने के बाद जो अमाउंट आता है वो यहाँ पे नजर आ जाता होगा पाँच सौ पंद्रह रुपये, ठीक है। इस प्रकार से मैंने आपको बता दिया हूँ, ठीक है। अब दोस्तों आपका जो पेंशन का पैसा होता है वो दोस्तों आपका ईपीएस वेजेस के अनुसार होता है। जैसे कि यहाँ पे ईपीएस वेजेस देख सकते हैं चौदह हजार छब्बीस है, सेम है, तो चौदह हजार छब्बीस गुना पेंशन का पैसा कितना जमा होता है परसेंटेज में एट पॉइंट थ्री थ्री, तो चौदह हजार छब्बीस into eight point three three divided by hundred equal to आपका अमाउंट आ जाएगा ग्यारह सौ अड़सठ रुपये, ठीक है। इस प्रकार से आपको समझ आ गया होगा ईपीएफ वेजेस क्या होता है, ईपीएस वेजेस क्या होता है, इससे क्या निकलता है वो मैंने आपको समझा दिया, ठीक है। उसके बाद सबसे पहले आप पीएफ का पैसा और पेंशन का पैसा यहाँ पे मैं बात कर लेता हूँ, ठीक है। पीएफ का पैसा सो जनरली दो अमाउंट जुड़ता है। पहला अमाउंट तो आपका जो सैलरी से जमा होता है बारह परसेंट में, जिसे सो एम्प्लॉय शेयर कहा जाता है, ठीक है। एम्प्लॉय शेयर प्लस कंपनी जो जमा करता है आपका थ्री पॉइंट सिक्स सेवन में परसेंट में, वो देख सकते हैं यहाँ पर नजर आता है एम्प्लॉय शेयर, ठीक है। तो employ share plus employer share मतलब ए अमाउंट और ए अमाउंट, अमाउंट यहाँ पे नीचे आपके पास नजर आता होगा, यहाँ पे क्लोजिंग बैलेंस में आ जाइए, यहाँ पे आपका देख सकते हैं एम्प्लॉय शेयर है आपका साढ़े जो बारह परसेंट में जमा है वो प्लस कंपनी जो जमा किया है three point six seven percent में वो, दोनों अमाउंट को जब जोड़ देते हैं हो जाता है pf का पैसा। जैसे कि मैंने आपको फर्स्ट पेज में भी दिखाया था, वहां भी था आपका एम्प्लॉय शेयर सोलह सौ पच्चीस रुपया प्लस कंपनी जो जमा किया था वो भी वहां भी था तेरह हजार आठ सौ सैंतालीस, यहाँ पे देख सकते हैं। दोनों अमाउंट को जब जोड़ दीजिएगा, पहला ये प्लस दूसरा ए, दोनों अमाउंट को जोड़ने के बाद जो भी अमाउंट आता है वो तो सबका pf का पैसा हो जाता है टोटल में, ठीक है, समझ गए होंगे। पेंशन का पैसा पता करना है, उसके लिए सबसे लास्ट लाइन में देखिए यहाँ पर नजर आता होगा पेंशन शेयर, ठीक है। पेंशन का देख सकते हैं यहाँ पे मेरे केस में है इकतीस हजार सात सौ चौहत्तर रुपया, ठीक है। अब रहता है सवाल टोटल बैलेंस किस प्रकार से चेक करेंगे, कितना है, ठीक है। इसका तो सिंपल सा तरीका है, टोटल बैलेंस में आपका pf का पैसा और पेंशन का पैसा जुड़ जाता है, मतलब आपको ये तीनों लाइन जोड़ देना, पहला लाइन, दूसरा लाइन और तीसरा लाइन, तीनों लाइन को जब जोड़ देते हैं तो ये हो जाता है टोटल बैलेंस, ठीक है। Total balance equal to P F balance plus pension का बैलेंस, ठीक है। अब रहता है सवाल इंटरेस्ट का पैसा कहाँ पर आता है, अगर इंटरेस्ट का पैसा जमा होता है या तो फिर नहीं भी होता है वो कहाँ पर दिखता है, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। जैसे तो यहाँ पे देखिए नजर आता होगा इंटरेस्ट डिटेल एन ए, मतलब सो मेरे केस में यहाँ पे इंटरेस्ट नहीं मिला हुआ है, नहीं जमा हुआ, जिसकी वजह से यहाँ पे देख सकते हैं जीरो जीरो नजर आता हुआ, ठीक है। तो इस प्रकार से मैंने आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दे दिया हूँ किस प्रकार से आप अपना न्यू pf का पासबुक में आप अपना pf का पैसा, पेंशन का पैसा या तो फिर टोटल बैलेंस किस प्रकार से चेकआउट करेंगे, सब कुछ दोस्तों मैं आपको बारीकी से हर पार्ट को मैं आपको बारीकी से समझाने की कोशिश किया हूँ, ठीक है। वीडियो थोड़ा सा लंबा हो चुका है, लेकिन दोस्तों मैंने आपको कंप्लीट जानकारी देने की कोशिश किया हूँ ताकि दोस्तों आपको सब कुछ समझ आ सके, खुद से ही आप अपना pf का पासबुक चेकआउट कर सकें। तो आशा करता हूँ जो भी मैंने आपको जानकारी दी हूँ सब कुछ आपको समझ आ गया होगा, वीडियो भी आपको अच्छा लगा और सब कुछ आपको जानकारी समझ आ गया होगा। तो वीडियो को लाइक नहीं किए होंगे तो वीडियो को फटाफट पहले लाइक कीजिए, चैनल पर नए इस प्रकार से वीडियो पाना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे देखिए सब्सक्राइब का बटन मिलता होगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। बेल घंटी भी दोस्तों आप लोगों को प्रेस कर देना है ताकि आने वाला हर नेक्स्ट वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। किसी प्रकार से डाउट, कंफ्यूजन या तो फिर कुछ पूछना चाहते हैं तो आप डायरेक्ट कमेंट कीजिए, मैं कमेंट के जरिए आप लोगों को बता दूंगा, ठीक है। तो फिर से मिलते हैं एक नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक जय हिंद जय भारत।